कि चलिए तो आज क्या ओनलाइन लाइब क्लाश में आप सबों का स्वागत है जैसा कि मालूमिये आप लोगों को कि हमने पिछले क्लाश में एंथ जो राशायन उद्योग था उस पर हमने चर्चा किये थे और आज होसे अगला पॉइंट होगा अर्थात अगला उद्योग होगा और बड़ा कुद्योग जी आज और बड़ा कुद्योग होगा लिक्रीजे तो मैं बदा दू आप लोगों कि उर्वरक उद्योग का तात पर जे खाद अर्थात खेत में जो उत्पादन चमता बनाने के लिए या फसल को बढ़ने के लिए जो हम उप्योग करते हैं उसी खाद बनाने वाले उद्योग को ही उर्वरक उद्योग करा जाता है और मैं आप लोग को बता दू कि भारत क्रिशी प्रधान देश है सभी को मालूम है कि भारत के अधिकांस लोग क्रिशी छेत से जुने हुए है क्योंकि भारत की भूमी उपजाओ है अता यहां क्रिशी कार्ज करना आशान है इसलिए अधिक सदिक लोग क्रिशी से जुने हुए हैं और क्रिशी छेत में कार्ज करते हैं आता, यहां पर खाद की जोड़त अधिक साधिक रहती है, जब जिस चीज की जोड़त अधिक साधिक रहती है, तो वो चीज की मांग अधिक होती है, मांग अधिक होगा, तो उसको बनाने वाले उद्योग अधिक होगा, यही करण है कि उर्वड़क उद्योग की अस्थिती में अच्छी है, मैं थुरा सब बता तो आप लोग को कि बाहरत में इस उद्योग के छेतर में पंजाब, गुजराद, यह सब काफी आगे हैं, उसके अलावा नहीं अनदेश में इस ताप यूपर होता, लिकिन पंजाब, गुजराद यह सब काफी आगे हैं, च्टो कि तो शायद आपने उर्बराक उदियों का क्या मतलब होता है शायद समझ गये हुए मैं तुरह से एक चर्चा करदू बारत में पहली बार 1926 में रानी पेठ है तमिलनाडू में वहां पर पहला उर्बराक उदियोग अस्नापी दुगा था और धिरे धिरे यहां यूदियोग बढ़ता चला गया वैसे में अभी अभी जनकारी तो आप लोगो यहां पर खाद काफी अधिक मात्रा में त्यार गोती है वाया है तो शाइद है आप और वर्बराक उदियोग को शायद है हमने जोभी फूछ कहा पूशय समच गया हुग अब इसको पाले अप लोग नोट कर लीजिए फिर आप से अप डिसकुस कित जीएगा तरिए लिख तो भारत क्रिशी प्रधान देश है यहां उर्बरक की आफशक्ता अधिक है इसलिए इस उदियों का विकास यहां तेजी से हुआ है भारत विश्व का तीसरा सबसे बड़ा नेट्रोजन उर्बरक उत्पादक देश है भारत का पहला उर्बरक उदियोंग उनीश स्वच्वा इस वी में रानी पेट पोस्ट में तमिलनाडो में अस्थापित किया गया था और अभी अधिक है चौश्ट बड़े उर्बरक उदियोंग भारत में है प्रग्राप चेट कुल उर्बरक उत्पादन का पचास प्रतिसद से अधिक भुजराद, तमिलनाडू, उत्तरप्रदेश, पंजाब और केरल राज में हो रहा है इसके अतिरेक अंध्रप्रदेश, उर्षा, राजस्थान, भिहार, महराश्ट, असम, पसीम बंगाल, गौवा, दिल्ली, मद्प्रदेश, प्रता, करनाटक में भी उर्बरक का उदियोंग है तो इस तरह से हमने उर्बरक उदियोंग क्या है, उर्बरक उदियोंग कि भारत में क्या स्यती है, कब सुरू हुआ, कितने उदियोंग है, इन तमाम जानकारी आपको देने का प्रियास किया और लिखाया भी, अगर इसमें अभी भी कोई डोट बजा रहा है या इसको लेक जी कोई डोट है तो आप क्लियर कर लीजिए, चलिए कि अच्छी बात है कि आपको कोई डोट नहीं है, चुकि आपकी ये चुपी हमें संकेत कर रही है, इस राएद आपको कोई डोट कोई दिखा दीश में नहीं आता, हम अगले पॉइंट दोर बढ़ते हैं, मैं थोड़ पेन नीचे रखिए, सिमेंट उद्योग में किलियर है कि क्या बनता हुआ, सिमेंट बनता हुआ, और भारत विकासिल देश है, यहां पर भावन निर्वान का कार्ज कापी अधिक हो रहा है, चाहे वो उद्योग हो, चाहे आवास्य अगर हो, पर भावन निर्वान का काम अधिक होता है, चुकि भावन का जोड़त यहां पर अधिक है, तो निशित रुप से भावन निर्वान में शिमेंट का विकास भी अधिक या तेजी से होगा ही यह वोना शोबादी के वह से मैं बता दू बात में पहला सिमेंट उदियो उनीस स्वचाइश्वी में याद रहे तुरा कि जिवा उनीस स्वचाइश्वी में चन नहीं मस्ता फितवा और बड़ी तेजी से इसके संख्या बढ़ रहा मैं तुरा बता दो बर्तमादम समय में 332 बरे सिमेंट का उदियोग भारत में है और चोटे-चोटे भी कई उदियोग है और इसका पिकास तेजी से होई राचु की मान काफी अधिक है इसलिए इसका उप्योग और यह और बताते हैं यह कियाद रखिगा सिमेंट में रख्यामाल के रुप में सबसे इसी अजिक का उप्योग होता है तो चुना प्त्र का बत्र बस यह यह दियाद रखिएगा चुना पथ्छर अब्योग होता है और वी चीज उसमें होता है सिलीका, hellumunium फोएला इतियादी का भी उप्योग होता है लेकि इसका लिखास किस रखतार से फोड़ रहा है समय कम है इसलिए हम चाहते है कि इस पॉइंट को किसका माज खतम होजाना चाहिए अता इसको पहले आप लोगो भारत विक्षिद देश है अता यहां भावनों का निर्मान काफी अधिक हो रहा है इसलिए यहां सिमेंट उद्यों का वि भारत वीशु का दूसरा सबसे बरा सिमेंट उत्पादक देश है भारत में कई तरह के शिमेंट का उत्पादन होता है जैसे सरहारन, पॉटलेंट, सभेज सिमेंट, कंक्रीट सिमेंट, शिमेंट आधी प्रग्राप चेंज भारत में पहला सिमेंट उत्योग उनीश सचार इस भी में शनई में अस्थापित किया गया था और आज देश में 169 बड़े था 332 से अधिक छोटे उत्योग है बरतमान समय में प्रती वर्ष बीश करोट टन से अधिक सिमेंट का उत्पादन भारत में होता है तो अगरे वाई इस तरह से हमने सिमेंट उत्योग को समझाने और लिखाने का प्रयास किया अगर इसको लेकर किसी भी तरह के डौट आपके मन में है तो आप उस सकते हैं जी अगरे अच्छी बात है कि आज आप लोगों को किसी भी तरह का डौट नहीं आ रहा है लेकिन मेरे भाई में आज आगे अमने बर्भाव गया तो कि आपके समय इसारा कर रहा है कि आप समय आप ठोने बानाया था आज की क्लास को जिली पर विराम देरें